नमस्ते तेरी स्कीचन में आपका स्वागत है आज आप मिल्लिट फ्लैक्स से इवनिक स्नैक्स बनाएंगे यह खाने में बहुत ही चर्पटा लगता है और इसे बनाना बहुत ही असाम है तो चलिए इसे बनाते हैं मैंने यहाँ लिटिल मिल्लिट फ्लैक्स काजू मुंगफली मखाना रोस्टेट चनादाल करी पत्ता लाल मिर्च जीरा शर्षो चाट मसाला हल्दी पॉर्डर लाल मिर्च का पॉर्डर और नमक लिया है करहाई में मिल्लिट फ्लैक्स डालेंगे और इसे दो से तीन मिडियम फ्लेम पर भूनेंगे इसे प्लेट में निकाल लेंगे करहाई में मखाना डालेंगे और इसे भी दो मिनट मिडियम फ्लेम पर भूनेंगे मखाना भून गया है इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे करहाई में दो चम्मल तेल डालेंगे और इसे गर्म करेंगे तेल गर्म हो गया है इसमें एक चमाज ने कनिशीं के आघ्ग एक चमंत जीरा एक और लाल मिर्ट ढ़्व होई को इसमें मुंफल गालेंगे और इसे दो मिनमट मिडियम फलेम पर थूनेंगे इसमें काजू डालेंगे और इसे भी दो मिनट मीडियम फ्लेम पर ढूनेंगे इसमें रोस्टेट चना दाल और करी पत्ता डालेंगे इसे भी दो मिनट मीडियम फ्लेम पर और ढूनेंगे इसमें आदा चमच हल्थी पॉड़ो डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे इसमें मिलिट फ्लैक्स, मखाना, एक चम मच लाल मिर्च का पॉर्डर, एक चम मच चाट मसाला, और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, इसे निक्स करेंगे, इसे दो मिनट मीडियम फ्लेम पर और पकाएंगे, यह तैयार है, अब फ्लेम को बंद करेंगे, और इसे सर्फ करेंगे, मिलिट फ्लैक्स से बना इवनिंग स्नैक्स तैयार है, धन्य बाद,